Inner child, ये वाला टॉपिक, ये वाला सब्जेक्ट हमने काफ़ी बार सुना है, पढ़ा है, देखा है कि इनर चाइल्ड बेसिकली होता क्या है। इनर चाइल्ड होता है कि हमारा जो बचपन में बिहेवियर रहा है, तो बचपन में जो हमारा लाइफ टाइम थी, यानी कि उस टाइम पे जो हम थे, हम बच्चे ही थे, उस टाइम पे हमारे साइकोलॉजिकल हेल्थ के ऊपर जो जो चीज़ों ने असर डाला है वही चीज़ें आज हमारी प्रेजेंट लाइफ में अच्छा या बुरा कर रही हैं। तो जब हम इनर चाइल्ड हीलिंग की बात करते हैं तो हम उसी रूट कॉज पे जाके उस टाइम पे जो जो नेगेटिव साइकोलॉजिकल सेटबैक्स हो गए थे उनको रीप्रोग्राम करने की कोशिश करते हैं और उनको ठीक करते हैं। This is called as inner child healing. अब पता कैसे लगेगा हमें कि हमें इनर चाइल्ड हीलिंग की रिक्वायरमेंट है या नहीं, ये मेन बात आ जाती है। तो मैं आज आपके सामने तीन ऐसे साइंस लेकर आया हूं जो हमें हेल्प करेंगे ये आइडेंटिफाई करने में कि हमें इनर चाइल्ड हीलिंग की रिक्वायरमेंट है। देखिए, ट्रिगर्स होते हैं ट्रिगर्स होते हैं जब कोई सिचुएशंस होती हैं तो वहां पर हम जो रिएक्शन देते हैं वो हमें आइडेंटिफाई करने में मदद करते हैं। तो सबसे पहला ट्रिगर आ जाता है जब हमारे मन में बहुत ज़्यादा फियर होता है, या तो रिजेक्शन का या फिर जजमेंट का। बचपन में हमें इतना टोका गया, हमारी हर एक बात को रोकने से बोला गया, अरे ऐसे कैसे बैठे हो, ऐसे कैसे कपड़े पहने हैं, ऐसे कौन खाना खाता है। इतना ज़्यादा टोका टाकी हमारी बचपन में रही है कि आज हमारी पर्सनैलिटी इस टाइप की हो गई है कि हमें बहुत ज़्यादा डर लगता है रिजेक्शन से या फिर जजमेंट से। अगर मैं ये कपड़े पहनूंगा तो वो मेरे बारे में क्या बोलेंगे, अगर मैं उनको जाके अप्रोच करूंगा, अगर उन्होंने मुझसे दोस्ती करने से मना कर दिया तो क्या होगा, राइट। हमने अभी किया कुछ नहीं है, लेकिन ये फियर हद से ज़्यादा हमारे माइंड में रहता है। और जब भी हमारे सामने कोई ऐसी सिचुएशन आ जाती है जहाँ पर हमें कुछ एक नया ट्राई करने की कोशिश करनी पड़ती है या किसी से जाके बात करने का जो अप्रोच होता है वो करना पड़ता है, वहाँ पर हमें ये फियर आ जाता है। तो ट्रिगर क्या हुआ, ये एक्टिविटी को करना और ये फियर आ जाता है। तो this is the first sign. Second sign आ जाता है जब हम छोटी छोटी सिचुएशंस में हद से ज़्यादा एक्सप्लोजिव रिएक्शंस देते हैं, डिसअप्रोप्रिएट रिएक्शंस हम देते हैं। हमें बाद में रियलाइजेशन होती है कि यार इतना गुस्सा मुझे नहीं करना चाहिए था, या इतना ज़्यादा मुझे नहीं हंसना चाहिए था, या इतना ज़्यादा ज़ोर से मुझे नहीं चिल्लाना चाहिए था, या इतना ज़्यादा मुझे नहीं रोना चाहिए था। इमोशनल रिएक्शन कैसा भी हो, लेकिन वो उस सिचुएशन के हिसाब से हद से ज़्यादा हो जाता है, डिसप्रोपोर्शन सा हो जाता है, और ये इस चीज़ की हमें रियलाइजेशन होती है। तो this is the second sign. तीसरा साइन आ जाता है प्रोक्रास्टिनेशन। किस चीज़ को लेके, स्पेशली उन एक्टिविटीज़ को लेके जो हम एक्चुअल में करना चाहते हैं। ऐसा नहीं है कि बस करना है, नहीं, हमारी दिल से इच्छा है कि हम वो करना चाहते हैं, हम क्यों नहीं कर रहे? क्योंकि वो एक्टिविटी हमने आज तक नहीं करी है, राइट। तो उसको लेके हमारे मन में काफ़ी सारे मिक्स्ड रिएक्शंस आ रहे हैं, इमोशनल फीलिंग्स आ रही है। अब वहाँ पर हमें एक डर भी आ रहा है कि यार अगर मैं ये नई एक्टिविटी करूँगा तो मैं क्या पता जो मेरा डेली शेड्यूल है उसमें हल्की सी डिस्टर्बेंस आ जाए और मैं अनकंफर्टेबल फील करूँ।
तो हम अपने कंफर्ट जोन में इतने ज़्यादा सिक्योर अपने आप को महसूस करते हैं कि हम वो एक्टिविटी भी करने से प्रोक्रास्टिनेट करते हैं जो हम एक्चुअल में करना चाहते हैं। तो this is the third sign. तो आज की वीडियो में मैंने आपको तीन साइंस बताए हैं जो हमें बताएंगे कि हाँ, हमें inner child healing की रिक्वायरमेंट है। ये केवल तीन साइन यहीं तक लिमिटेड नहीं है, आगे और भी ऐसे अलग अलग साइंस होते हैं जिनको लेके मैं और आगे वीडियोस लेकर आता रहूंगा। तो inner child healing के लिए हमने हिप्नोथेरेपी का सेशन फ्री ऑफ कॉस्ट बना रखा है, हमारे यूट्यूब चैनल पर ही है और उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूंगा, आप उस सेशन को सुनना शुरू कर सकते हैं। डेली सुनेंगे तो आप बहुत जल्द देखेंगे आपकी मेंटल हेल्थ में, आपकी पर्सनैलिटी में काफ़ी पॉजिटिव चेंजेस आने शुरू हो जाएंगे। तो मैं मिलता हूँ आप लोगों से अपनी अगले वीडियो में, तब तक प्लीज़ अपना ध्यान रखें। Bye bye.